अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले देख पाएं तो आज हम बनाने जा रहे हैं हलवाई जैसी पूरी सबसी यह देखिए हमारी पू गैस की फ्रेम को ओन कर देंगे और इसमें एड़ करेंगे 4 टिवर स्पून आइल अब वाइल के हीट होने का वेट करते हैं यह देखिए वाइल हीट हो चुका है अब इसमें आड़ कर देंगे 2 तेज़ पत्ते अब देखिए हमने यह पांच फोरन लिया है जो पांच मसाल रहता है इसमें होती है सौफ जीरा मेथी दाना सर्सो और अजवाइन वाइट कर देंगे यहां पर यह हमने वन एड़ हाफ टी स्पून लिया है इसको तोड़ी तेल में सौटे कर लेंगे देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है इसमें हम यहां पर चॉप्ड की हुई अनियन एड़ कर दी है जो कि तीन से चार मेडियम साइस की अनियन थी देखिए अनियन फ्राई हो चुकी है अब इसमें आड़ कर देंगे वन टिबल स्पून जिंजर गालिक पेस्ट अब जिंजर गालिक पेस को अच्छे से भूल लेंगे इस पॉइंट पर इसमें कुछ मसाले एड़ करेंगे यहां पर हमने लिए हैं वन टीस्पून हल्दी पाउडर बन टीस्पून लाल मिर्शू का पाउडर और एड़ करेंगे वन टीस्पून नमक अब इन मसालों को अच्छे से भूल लेंगे इस पॉइंट पर नहीं पर आजाए यहां पर तीन से चार मेडियम साइज के टोमैटो थे उसकी प्यूरी बना ली थी अब मसाले को अच्छे से भूनेंगे जब तक इसमें आउइल ना उपर आ जाए इदेगे तीन से चार मेड़ हो जोगे हमार और इसमें एड़ करेंगे दो कफ वाटर अब वाटर में बॉइल आने का वेट करते हैं गैस की फ्लेम हाई कर देंगे यह देखें वाटर में बॉइल आ चुका है अब इसमें एड़ करेंगे तीन से सार मीडियम साइस के उबले आलू है जिसको हमने ऐसी रफली हाँ से मैश कर लिया था आप देख सकते हैं इसके बड़े बड़े पीसे से इसको एड़ कर देंगे मसाले में अब इसको मसाले मे अब इसको तीन से चार मिनट हो ग regardless है हमारे अलू अपक चुके है इस पॉइंप ढेन गラम और रिकर दानीक है यह हमारी सबसी बड़न बन के तयार है अब इसको हम लुआ कि पाँए है पूरी की रेस्पी स्टार्ट करते हैं पूरी बनाने के लिए है दो का पाटा इसमें आड़ कर देंगे वन टीस्पून नमक नमक आपनी टेस्पून यूज़ कर सकते हैं यहां पे लिए हैं आफ टीस्पून अजवाइन इसको में इस तरह हाथ से मसल की डाल देंगे ताकि इसका फ्लीवर अच्छे से आजाएगा और अब इन दोनों चीज़ों को ऐसे साटे कर लें गये है ऐसा कि दिखेंकि चैसे में सब्सक्राइ यहां प्याइब हया guilty गी को अच्छिचिजार अटे में मिक्स कर लेंगे गी को अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे अधिक हमारा गी अच्छे से मिक्स हो चुका है अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके एक सक्त डो गूंद लेंगे पूरी बनाने के लिए अच्छे से फोल दी देखें हमारा आटा काफी सक्त है अब हमारा आटा हो चुका है अम लोग पूरी बना लेते हैं अब पूरा आटा ले लेंगे और इसकी एक राउंड करके एक छोटा पीस ले लेंगे आप उस छोटे पीस को इस तरह से राउंड कर लें और छुटी छुटी लोईं काट लेंगे इसमें से एक लोई लेकर उसका बॉल बना लेंगे यह देखे हम नेक बॉल बना के तयार कर लिया है अब इसमें हल्का साथ लगा देंगे आप चाहें तो आप वायल भी यूज़ कर सकते हैं बस हमने यहां पे छोटा सूखा लिया है अब पूरी को बेल लेंगे पूरी को जादा पतला ने करेंगे हल्की सी ठिक रखेंगे जैस देखेंगे आप देख सकते हमारी पूरी की थिकनेस है इसी तरह बागी बैची भी पूरी आम लोग बेल लेंगे पूरी के तायार कर लिए भी इसको फ्राइब कर लेते हैं यहां पे एक पैन में ऑईल गरम उचुका है उसको थोड़ा साथ डाल के चेक कर लेंगे पूरी के पूरी के अधी पूरी के अधी कर लेंगे और बीच में प्रेस करेंगे जिसे कि आप देख सकते हैं अब इसको अधी घुलका गोल्डन पाउने तक फ्राइ कर लेंगे गिए िप्रेस को सब्बेड लेंगे नित अब जाए करें और यहां तो चैनल पेजानालब के इस्ता कर दोंट विक डोब के व सब्राइब भी शर्वाइन आइक करें ताकि आप मेरी आने वाली और वीडियो को भी सबसे पहले देखता हैं